Hello Dosto, आप सबका स्वागत है यूनिक लव टिप्स चैनल पर। और अगर आप चैनल पे पहली बार आए हो और मेरे वीडियोस को चेक कर रहे हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना चैनल को, और बेल आइकन को भी ऑल पे कर देना ताकि सारे जो वीडियोस के नोटिफिकेशंस है वो आपको मिल सके। और इस चैनल पर मैं रिलेशनशिप के प्रॉब्लम से रिलेटेड, लव टिप्स रिलेटेड और मोटिवेशनल वीडियोस को अपलोड किया करती हूँ। तो अगर आपने चेक नहीं किया जल्दी से जाके चेक करो, बहुत सारे वीडियोस चैनल पर अवेलेबल है। तो चलिए आज का टॉपिक देख लेते हैं। और आज का जो टॉपिक है दोस्तों बहुत इम्पॉर्टेंट है, और वो ये है कि partner bilkul badal gaya hai, kya kare। और इस टॉपिक से रिलेटेड मुझे बहुत कमेंट्स आते हैं, इसीलिए मैंने इस टॉपिक को चुना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। आज के वीडियो पे 4 पॉइंट्स हैं। फर्स्ट है have patience, second change your personality, third है टॉक टू हिम और हर, और फोर्थ है कीप लविंग। आते हैं फर्स्ट पॉइंट पे। फर्स्ट पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, वो है have patience. मतलब आपको संयम रखना है, आपको पेशेंस रखना है, आपको बिल्कुल भी पैनिक नहीं होना है ऐसे सिचुएशन में जहाँ पे आपका partner चेंज हो गया है। क्योंकि हम में से 90% लोग यही गलती करते हैं, इतना ज़्यादा हड़बड़ा जाते हैं, इतना ज़्यादा हम पैनिक हो जाते हैं ना, और इसी वजह से हम क्या करते हैं, अपना पेशेंस भी खो देते हैं और लास्ट तक हम गलती करते हैं, और इसी वजह से हमारा जो है ब्रेकअप हो सकता है। तो ऐसा मत करो, have patience, ठीक है। अब आते हैं सेकेंड पॉइंट पे, और सेकेंड पॉइंट है change your personality. Change your personality मतलब मैं ये नहीं बोल रही हूँ आप लोगों को कि अपने आप को पूरा बदल दो, मैं ये बोल रही हूँ कि अपने आप को थोड़ा मॉडिफाई करो, ठीक है। जैसे कि 2 साल पहले का आप और अभी के आप में थोड़ा सा अंतर होना चाहिए, वो आप लुक वाइज करो, ठीक है। लुक वाइज या फिर अपना जो स्टाइल है, अपना जो बात करने का स्टाइल है, थोड़ा बहुत आप इधर उधर करके देखो, इससे बहुत अच्छा लगता है, उसको एक नया सा फील होगा, ठीक है। ऐसा नहीं बोल रही हूँ कि आपने आप को पूरा ही बदल दो, ठीक है।
अब आते हैं हमारे थर्ड पॉइंट पे।
वो है टॉक टू हिम और हर। अगर आप पेशेंस रखने के बाद भी, और अगर आपको ये लग रहा है कि अपना जो लुक है थोड़ा सा मॉडिफाई करने के बाद भी आपका जो partner है उसका रवैया जो है चेंज नहीं हो रहा है, तो आप वहाँ पे एक काम कर सकते हो, और वो ये है कि आप उससे डायरेक्ट बात करो, उससे डायरेक्ट मिलो और उससे पूछो कि क्या बात है, क्यों वो आपके साथ ऐसा बिहेव कर रहा है या कर रही है। और अगर वो आपसे सच्चा प्यार करता है या सच्चा प्यार करती है ना, तो अगर उसको ये आप बोलोगे तो वो डेफिनेटली अपना जो रवैया है, अपना जो बिहेवियर है उसको बहुत हद तक चेंज कर देगा। और अगर नहीं करता है सच्चा प्यार तो वो ऐसा ही रहेगा, उसको कंटिन्यू रखेगा, ठीक है। तो उसके साथ बात करो डायरेक्ट जाके। ऐसा भी हो सकता है दोस्तों कि उसके लाइफ में कोई टेंशन है और उसी वजह से वो आपके साथ ऐसे बिहेव कर रहा है, तो उसके साथ अगर आप डायरेक्ट बात करते हो तो सारी चीज़ें सॉर्ट आउट हो जाएगी, और जो आपके रिलेशनशिप के लिए भी बहुत अच्छा होता है।
अब आते हैं लास्ट पॉइंट पे दोस्तों, और वो है कीप लविंग। अगर वो इंसान बदल भी गया है ना, अगर आपका जो partner है वो आपको पहले जैसा प्यार नहीं करता है या नहीं करती है, आपको तो उसने नहीं रोका है ना कि आप मत करो प्यार, तो आप अपना जो प्यार है उसको जारी रखो ना। प्यार के बदले में आपको प्यार चाहिए तो फिर वो प्यार कैसा यार, वो तो सौदा हो गया। तो आप सौदा तो नहीं कर रहे हो ना, और ना ही वो इंसान आपको आके कभी रोक पाएगा कि मुझसे प्यार मत करो। तो आप अपना जो प्यार है उसको कंटिन्यू रखिए। और एक बात हमेशा याद रखना, जो आपका है ना वो आपको कभी छोड़ के नहीं जाएगा, और जो आपका नहीं है वो छोड़ के चला जाता है। तो जो आपका है वो आपका ही रहेगा, और अगर सच्चा प्यार है तो आपका रहेगा वो, और अगर सच्चा प्यार वो नहीं करता है तो नहीं रहेगा। लेकिन आप जो अपना प्यार है ना उसको झूठा मत साबित कर दो, उसको कंटिन्यू रखो, उसको जारी रखो। और मैं दावे के साथ यहाँ पे कह सकती हूँ, अगर उसके दिल में आपके लिए थोड़ा बहुत भी जेन्युइन वाला फीलिंग होगा ना, तो वो आपको वापस से मिल जाएगा। बस आप पेशेंस रखिए और प्यार करते रहो।